आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा। GSTR-9 को लेकर ना एक टेबल बहुत ही कंफ्यूजन क्रिएट कर रही है। उस टेबल का नंबर है सिक्स एम। यहाँ पर लोगों को बड़ी कंफ्यूजन आ रही है, बड़े-बड़े एक्सपर्ट्स की राय इसमें अलग-अलग है, नेशनल इंटरनेशनल लेवल के स्पीकर्स भी इसमें अलग-अलग राय दे रहे हैं। क्या दो राय मार्केट में चल रही है, क्या आपको फॉलो करनी है, चलो उसे डिस्कस कर लेते हैं पूरा डिटेल में। भाई ये जो टेबल नंबर सिक्स एम है ना, इसके अंदर कौन सी डिटेल आएगी कौन सी डिटेल नहीं आएगी, इसे लेके बड़ी कंफ्यूजन है। देखो हमारे को ये पता है हम GSTR-9 file कर रहे हैं फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस की, और हमारी जो GSTR-9 financial year बाईस तेईस की फाइल हो रही है उसमें कई बार ऐसा हो रहा है कि इक्कीस बाईस का जो आईटीसी है, इक्कीस बाईस का जो आईटीसी है जो हमने बाईस तेईस में क्लेम करा वो हमारी टेबल सिक्स ए में आ रहा है, वो टेबल सिक्स ए में आ रहा है, वो तो आएगा ही टेबल सिक्स ए में क्योंकि ये तो थ्री बी से आती है। अब ये आ रहा है कि भाई टेबल नंबर सिक्स बी में जो तुम्हें आईटीसी दिखाना है वो सिर्फ बाईस तेईस का दिखाना है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर लेट सपोज करो, लेट सपोज करो कि अगर हमने बाईस तेईस में टोटल डेढ़ लाख का आईटीसी क्लेम करा और उसमें से एक लाख का आईटीसी बाईस तेईस का था और पचास हजार का आईटीसी ऐसा था जो इक्कीस बाईस का था, तो यहां पर सिक्स ए में अमाउंट आ रहा था टोटल डेढ़ लाख। अब यहां पर डिफरेंस आ गया पचास हजार। अब ये मुद्दा ये आ रहा है कि भाई ये जो डिफरेंस है पचास हजार ये किससे रिलेटेड है? भाई ये रिलेटेड है इक्कीस बाईस से। तो क्या इस पचास हजार के डिफरेंस को सिक्स एम में दिखा देना चाहिए और अपने डिफरेंस को खत्म कर देना चाहिए? बहुत लोगों का मानना ऐसा है, हाँ जी इसे सिक्स एम में दिखा दो और इस डिफरेंस को खत्म करो जिससे कि कोई डिफरेंस नहीं आए। तो भैया मेरा कहना यह है GST में अगर डिफरेंस आता है तो डिफरेंस सही है। सर क्या बात कर रहे हो, आप कह रहे हो डिफरेंस आ रहा है तो डिफरेंस सही है। हाँ जी बिल्कुल सही कह रहा हूँ मैं। आपको ये बात किस लिए कह रहा हूँ, अगर आप यहाँ पर GSTR-9 का इंस्ट्रक्शन फॉर्म पढ़ेंगे तो इंस्ट्रक्शन फॉर्म में ये देखिए क्या लिखा हुआ है, in the table against serial number four, five, six and seven. क्या कह रहा है भाई साहब कि जो आपकी टेबल है four, five, six, seven, the tax payer shall report the value pertaining to financial year only. कि भाई टेबल नंबर फोर, फाइव, सिक्स, सेवन में जो आपकी डिटेल जाएगी वो उसी फाइनेंशियल ईयर की जाएगी। The value pertaining to the preceding financial year shall not be reported here. कि भाई ये जो चार टेबल है ना फोर, फाइव, सिक्स, सेवन, इसके अंदर आपकी प्रीवियस ईयर की ट्रांजैक्शन नहीं जाएगी। तो अगर यहाँ पर पचास हजार रुपये की आप यहाँ पर ये डिटेल में शो कर देते हो तो मेरे हिसाब से इंस्ट्रक्शन के हिसाब से गलत है। तो भैया सर यहाँ पे तो फिर डिफरेंस आ जाएगा, तो डिफरेंस आ जाएगा तो ये गलत नहीं होगा, बिल्कुल गलत नहीं होगा। अगर आपकी फाइनेंशियल ईयर 21-22 की कोई 9 भरी हुई है और एक फाइनेंशियल ईयर 22-23 की GSTR-9 भरी हुई है, तो जब GST ऑफिसर इन दोनों रिटर्नों को मिलाएगा तो वो समझ जाएगा कि भाई साहब आपकी GST रिटर्न बिल्कुल ठीक है। नहीं नहीं सर, यहाँ पर तो लिखा हुआ है ना any other ITC availed but not specified above. कुछ लोगों का मानना है कि भाई यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि any other ITC availed but not specified above, तो भाई मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं कि यहाँ पर इसका मतलब ये है कि तुम्हें आईटीसी 0, 1 और 2 का आईटीसी देना है। नहीं सर आईटीसी 1 और 2 का तो देना है और ये वाला भी देना है। तो भाई अगर तुम ये करना चाहते हो तो ये कर लो, लेकिन मेरा जो ओपिनियन है उस हिसाब से आपको सिक्स एम में 21-22 का आईटीसी नहीं दिखाना, क्योंकि टेबल six B, six C, six D ये जितनी भी टेबल है ये वो दर्शाती हैं कि भाई आपका आपकी बुक्स में कितना आईटीसी आप क्लेम कर रहे हो। तो अगर आपने ये पचास हजार का जो आईटीसी है ये है 21-22 का, तो अगर आप सिक्स एम में से दिखा दोगे तो मेरे हिसाब से ये डबल क्लेम के अंदर आ जाएगा। अब कई लोगों का यहाँ पर मुद्दा ये है, कई लोगों का यहाँ पर मुद्दा ये है कि चलो सर अगर हम सिक्स एम में नहीं दिखाएंगे ना, अगर हम सिक्स एम में नहीं दिखाएंगे तो नाइन सी में गड़बड़ हो जाएगी। भैया नाइन सी में गड़बड़ क्यों हो जाएगी? कई लोगों का मानना है कि अगर हम सिक्स एम में नहीं दिखाएंगे तो नाइन सी में हमारी गड़बड़ हो जाएगी, वहां पर डिफरेंस आएगा। बिल्कुल डिफरेंस आएगा भाई, बिल्कुल डिफरेंस आएगा। डिफरेंस क्यों आएगा? क्योंकि आपने थ्री बी में जो आईटीसी क्लेम करा है और जो तुम्हारी बुक्स में आईटीसी क्लेम है उसमें भी तो डिफरेंस है 22-23 में। तो 22-23 में जब उसमें डिफरेंस है तो नाइन सी में डिफरेंस आने दो। नाइन सी के डिफरेंस से डरते क्यों हो? नाइन सी में डिफरेंस आएगा वहां पर क्लैरिफिकेशन दे देना। लेकिन अगर आप यहाँ पर पचास हजार दिखा के डिफरेंस को खत्म कर देते हो तो मेरे हिसाब से वो उतना सही नहीं है। कई लोगों को लग रहा है ये ठीक है, लेकिन मेरे हिसाब से ये ठीक नहीं है। आप अपना व्यू पॉइंट हमें ज़रूर बताना कि आपका क्या व्यू है। और अगर GSTR, अगर GSTR-9 में आपको कोई डाउट लग रहा है, कोई दिक्कत लग रही है, तो इस बार हमने अपने, इस बार हमने अपने सेशन के लिए बुलाया हुआ है एक्सपर्ट्स ये अरुण छाजर जी को। तो हमारा संडे को सेशन होगा, अगर आपने अभी तक वो ज्वाइन नहीं करा है तो वो ज्वाइन कर लो। और ये किताब आपको कैसी लगी?
इसका ना इतना रेस्पॉन्स आया है, लगभग 1500 किताबें बिक चुकी हैं। तो अगर आपने अभी तक ये किताबें परचेज नहीं करी है, इस किताब को ऑर्डर करें, परचेज करें और अपनी नाइन और नाइन सी फाइल करने से पहले ज़रूर इस किताब को अपने स्टाफ को पढ़ाएं। आपकी आधी गलतियां खत्म हो जाएंगी, 99% आपकी नाइन और नाइन सी बिल्कुल ठीक जाएगी। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ। और हाँ, ऐप हमारा डाउनलोड कर लेना, क्योंकि हमारा अर्जुन बैच आ रहा है। सर अर्जुन बैच में क्या होगा, अर्जुन बना देंगे तुम्हें GST का। 180 घंटे का कोर्स है, बेसिक से लेके एडवांस। हर संडे को क्लास करेंगे। सर संडे को तो मैं बिजी रहता हूँ, ठीक है ना, मैं कैसे करूँगा क्लास? कोई टेंशन नहीं, रिकॉर्डिंग अवेलेबल है, ठीक है ना, रिकॉर्डिंग देख लेना, ठीक है ना, एक साल तक रिकॉर्डिंग रहेगी। तो आपकी इच्छा है, आप इस वाले बैच को ले सकते हो, अपने आप को GST में अर्जुन बना सकते हो। चलिए इस वीडियो को यहीं क्लोज करते हैं। Thank you for watching.